हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook SuperCoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं एक बार फिर से जीके और जीएस पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे वो सारे इंपॉर्टेंट सवाल जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो आपकी डिमांड पर लेकर आ चुके हैं ये क्लास, जहां पर आपने कहा था सर एक बार लास्ट रिवीजन हो जाए जीके जीएस का फॉर IB SA MTS। तो जल्दी जल्दी से फटाफट से सभी लोग क्या करेंगे, अपने दोस्तों के साथ ये सेशन को शेयर कर देंगे, जिससे सभी लोग यहाँ पे जुड़ सके और हम इसको स्टार्ट कर सकें। Yes, good afternoon Gaurav, Rohit, Shivay, Shivani, Krishna, study material सभी लोगों को दोस्तों यहाँ पे भर भर के गुड आफ्टरनून। तो चलिए इस सेशन की शुरुआत करेंगे और शुरुआत करेंगे मोटिवेशनल कोट के साथ। और आज का मोटिवेशनल कोट है दोस्तों, अगर हमेशा याद रखना है, अगर आपको बेहतरीन दिनों के लिए दोस्तों अगर चाहिए कि आपको बेहतरीन दिन हो तो आपको सबसे पहले बुरे दिन से लड़ना पड़ेगा, और अगर आपने इससे लड़ लिया तो डेफिनेटली आप यहाँ पर क्या कर पाएंगे, ये दोस्तों जो है अपने सपने सजोए हैं उसको आप अचीव कर पाएंगे, ठीक है। और आज जो है दोस्तों ये स्पेशल सेशन है आपके डिमांड पर। आप लोगों ने जैसा डिमांड किया था कि सर एक स्पेशल क्लास जो है रैपिड फायर राउंड लेकर आइए, तो आज हम लोग यहाँ पर रैपिड फायर राउंड करने वाले हैं, जहां पर क्वेश्चन ज्यादा होंगे और जो है एक्सप्लेनेशन कम। आपको सिर्फ फटाफट से क्या करना है, आंसर करते हुए चलना है, ठीक है। तो चलिए इसको हम लोग यहाँ पर स्टार्ट कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग इस सेशन को और देखते हैं कौन यहाँ पर जल्दी जल्दी से आंसर करता है। और आप लोग को देखिए लास्ट में आपको बताना है कि आप लोगों ने कितने आंसर करेक्ट किए हैं, ठीक है। मैं आपको जितने भी क्वेश्चन दे रहा हूं आपको बताना है कितने करेक्ट किए हैं। तो फटाफट से एक बार यस टाइप कर दीजिए, जिससे मुझे ये तो पता चल जाए कि मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है और अब आप लोग तैयार हो पहले क्वेश्चन के लिए। जल्दी जल्दी से एक बार यस टाइप करेंगे और हम लोग बढ़ेंगे पहले क्वेश्चन के साथ। तो यस यस आ चुका है और पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा। पहला सवाल क्या कह रहा है, in which of the following location of the was Nataraj a stone male dancing figure discovered. कह रहे हैं निम्नलिखित में से किस स्थान पर जो है पत्थर की बनी नृत्य करते हुए पुरुष की मूर्ति नटराज पाई गई थी? रंगपुर, लोह, लोथल, मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा। करेक्ट आंसर बताइए। यहां पे कह रहे सर हड़प्पा होना चाहिए, ओके। कुछ लोग कह रहे सर मोहनजोदाड़ो होना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन को दोबारा से पढ़िएगा। यहां पे देखिए क्वेश्चन क्या लिखा है, नटराज मेल डांसिंग फिगर। हमें फीमेल नहीं पूछा है, जब मेल पूछेगा तो हम आंसर क्या कर देंगे, हम यहां पर करेंगे हड़प्पा आंसर करेंगे, ठीक है। आपको मूर्ति का यहां पे दोस्तों पिक्चर देखने को मिल रहा है कि इस तरीके से आपको ये मूर्ति मिली थी कहां पर, हड़प्पा पे, ठीक है। और हड़प्पा की खोज किसने की थी, तो हड़प्पा की खोज हुई थी 1921 में, डी आर साहनी ने किया था, दयाराम साहनी जी ने इसकी खोज की थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ, कौन से नदी के किनारे पाया गया था हड़प्पा? तो रावी नदी के किनारे। कौन सी? रावी रिवर के किनारे। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा, Which of the following pair is not matched correctly? देखिए निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित सही से नहीं है? क्या वो भरतनाट्यम तमिलनाडु, कथकली कर्नाटका, उड़ीसी उड़ीसा, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश? जल्दी से बताएंगे यहां पे कौन सा करेक्ट मैच नहीं है वो आपको बताना है।
कह रहे सर ऑप्शन नंबर होना चाहिए बी ऑप्शन, बी ऑप्शन। तो जो लोग बी ऑप्शन कह रहे हैं उनका यहां पर क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। क्यों? क्योंकि कथकली दोस्तों कर्नाटका का नहीं केरला का है, ठीक है। ये कैसे पता? तो दोस्तों आप लोग यहां पे सारे जो आठ शास्त्रीय नृत्य हैं वो उनकी लिस्ट देख सकते हैं। भरतनाट्यम तमिलनाडु का, कथक जो है उत्तर प्रदेश का, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का, उड़ीसी उड़ीसा का, कथकली केरला का है, कथकली केरला का है, कर्नाटका का नहीं। सतरिया असम, ठीक है, मणिपुरी का मणिपुर, ठीक है, और फिर उसके बाद मोहिनीअट्टम केरला का, ठीक है। तो ये आठ आपके जो है शास्त्रीय नृत्य है। चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखिए, कह रहे Imphal third stealth destroyer of which project was delivered to the Indian Navy. कह रहे हैं कि अभी देखिए करंट अफेयर का सवाल है, ठीक है, ये करंट अफेयर का। तो इम्फाल किस जो है परियोजना का तीसरा स्टील्थ विध्वंसक भारतीय नौसेना को सौंपा गया, किस प्रोजेक्ट के तहत? Project 15A, project 15B, project 75 और प्रोजेक्ट 75I। जल्दी जल्दी से बताइए यहां पे, और जिन लोगों ने अभी तक शेयर नहीं किया फटाफट से शेयर भी करते हुए चलिए। तो यहां पे कह रहे सर 15A होना चाहिए, 15A। तो जो लोग 15A कह रहे हैं दोस्तों उनका यहां पर गलत हो जाएगा। प्रोजेक्ट 15 भी करेक्ट आंसर होगा। आप लोग दोस्तों जो भी यहां पे जुड़ते हैं करंट अफेयर में डेफिनेटली वो करेक्ट ही आंसर देंगे, क्योंकि आपने पढ़ा था प्रोजेक्ट 15 बी, बी के तहत ही स्टील्थ जो है डिस्ट्रॉयर जो है बनाए गए थे, ठीक है। तो यहां पे इसका नाम क्या है, इम्फाल, जो कि थर्ड स्टील्थ डिस्ट्रॉयर था, ठीक है। तो इसको प्रोजेक्ट 15 बी के तहत जो है बनाया गया है, ठीक है, 15 बी याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पे कह रहे हैं desert national park is in dash. कह रहे हैं डेजर्ट राष्ट्रीय उद्यान डैश में है, कहां पर है? असम में है, गुजरात में है, राजस्थान में है या फिर केरला में है? जल्दी जल्दी से एक बार बताएंगे। मैं भी यहां पे सेशन को जो है शेयर कर देता हूं फटाफट से सभी लोगों के साथ, जस्ट अ मिनट, ठीक है, ये रहा, ठीक है। चलिए आंसर करेंगे यहां पे, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सब कह रहे हैं सर राजस्थान, राजस्थान। तो जो लोग राजस्थान कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। राजस्थान के अभी दोस्तों कौन बने? सीएम भजनलाल, ठीक है, भजनलाल शर्मा, ठीक है। कौन बने? भजनलाल शर्मा, ये नाम ध्यान रखिएगा, वहां के मुख्यमंत्री बने हैं, ठीक है। और वहां पे फेमस डेजर्ट जो है वो कौन कौन से हैं, तो ये भी हम लोग देख लेते हैं पिक्चर में, ठीक है। तो आपको यहाँ पे देखिए राजस्थान के नेशनल पार्क जो है डेजर्ट नेशनल पार्क, और यही हमसे पूछा था कि डेजर्ट नेशनल पार्क कहां पर है, तो राजस्थान में है। सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान भी आपको कहां पर मिलेगा? राजस्थान में। केवलादेव भी मिलेगा राजस्थान में, ठीक है। रणथंभौर भी मिलेगा और दारा नेशनल पार्क भी मिलेगा। तो ये सारे के सारे कहां पर है? ये राजस्थान में आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला सवाल, Irani cup is related to which of the following game. कह रहे हैं ईरानी कप जो है ये किस खेल से संबंधित है? बैडमिंटन, फुटबॉल, हॉकी और क्रिकेट, किससे संबंधित है? जल्दी से बता दीजिए ईरानी कप जो है किससे संबंधित है, फटाफट से आंसर करना है दोस्तों, ठीक है, without wasting time. D option कह रहे हैं यहाँ पे वैष्णवी जी, शिवानी कह रहे हैं सर फुटबॉल होना चाहिए, और जो लोग क्रिकेट कह रहे हैं शर्मा जी क्रिकेट, बिल्कुल यहाँ पे जो लोग क्रिकेट कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ईरानी कप जो है ये क्रिकेट से संबंधित है। फुटबॉल से देखिए संतोष ट्रॉफी है, कौन सा है? संतोष ट्रॉफी है, गोथिया कप है, कौन सा? गोथिया कप है, ठीक है। आईएसएल है, कौन सा आईएसएल है, ठीक है, फीफा है, ये दोस्तों फुटबॉल से है, ठीक है। अगर हमसे पूछेंगे क्रिकेट से, तो क्रिकेट के लिए आपके पास ये पूरी की पूरी इंपॉर्टेंट लिस्ट है, मैंने आपके लिए पेस्ट कर रखी है, देख सकते हैं आप लोग, जिसमें से एशेस का बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। एशिया कप आपको याद है, सीके नायडू याद रखिएगा, देवधर ट्रॉफी याद रखिएगा, दुलीप ट्रॉफी रखिएगा याद, ठीक है, आईसीसी वर्ल्ड कप ये सब याद रहेगा। ईरानी ट्रॉफी जो आप लोगों से अभी पूछा गया क्वेश्चन में, वो देखिए यहाँ पर ये है, ठीक है, एमआरएफ नेहरू कप, ठीक है, रानी झांसी ट्रॉफी ये इंपॉर्टेंट है, रणजी याद रहेगा, रिलायंस कप याद रहेगा, सहारा शीश महल, शीश महल, ठीक है। ये दोस्तों आपको याद रखने जो मार्क किया है, बाकी आपको कुछ इसमें से जो है जो बहुत ही अच्छे तरीके से आपको याद रहते हैं, जैसे रणजी ट्रॉफी हो गई, विजय हजारे ट्रॉफी हो गया, ठीक है, एशिया कप हो गया, ये सब आपको याद रहता है। अच्छा, अगर हम बात करें, देखिए एशिया कप हुआ है, ठीक है, एशिया कप हुआ इस बार 2023, वो किसने जीता? तो वो इंडिया ने जीता। किसने जीता? इंडिया ने जीता, ठीक है। फिर वर्ल्ड कप भी हुआ, वर्ल्ड कप, ठीक है, 2023 में, ठीक है, ये किसने जीता? ये दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने जीता। किसने जीता? ऑस्ट्रेलिया ने जीता, ठीक है। फिर आईपीएल, आईपीएल 2023 किसने जीता? तो आप कहोगे चेन्नई सुपर किंग ने जीता। किसने जीता? चेन्नई सुपर किंग ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े, अगला सवाल आपके लिए ये रहा। यहां करें, who was the first Indian to win an individual gold medal in the Olympic game. कह रहे हैं ओलंपिक खेलों में जो है व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? पहले भारतीय पूछा है। योगेश्वर दत्त थे, अभिनव बिंद्रा थे, गगन नारंग थे और सुशील कुमार थे। कौन थे दोस्तों जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर अभिनव बिंद्रा, अभिनव बिंद्रा, तो जो लोग अभिनव बिंद्रा कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अभिनव बिंद्रा जो है ये शूटिंग से रिलेटेड है। किससे है ये दोस्तों? निशानेबाजी करते हैं, शूटिंग, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अच्छा, ओलंपिक की अगर हम बात करें तो ओलंपिक के इतिहास में सबसे ज्यादा स्वर्ण पदक हमने किस खेल में जीता है? तो हॉकी में, ठीक है। हॉकी में हम लोगों ने आठ बार, एट टाइम्स गोल्ड मेडल जीता है, ये ध्यान रखिएगा हॉकी में, ठीक है। पहली बार कब जीता था? 1928 में, ये याद रखना है। और अगर आपसे पूछा जाए कि दोस्तों अभिनव बिंद्रा जी ने कब जीता था? 2008 बीजिंग ओलंपिक में। किसमें? बीजिंग ओलंपिक में जीता था, ये भी आपको ध्यान रखना है। अच्छा, भारत के खाते में अगर भारत के खाते में पूछेंगे अब तक कितने स्वर्ण पदक है इंडिविजुअल गेम में, तो दो बार हमने दोस्तों दो गोल्ड मेडल जीते हैं, ठीक है, अब तक इंडिविजुअल गेम में। हम किस में बात कर रहे हैं? इंडिविजुअल गेम में बात कर रहे हैं। दूसरा जो है, पहला तो अभिनव बिंद्रा जी ने जीता था, दूसरा नीरज चोपड़ा जी ने जितवाया था। किसने? नीरज चोपड़ा जी ने। और ये नीरज चोपड़ा जी ने कब जितवाया था? तो ये ध्यान रखिएगा 2020 के टोक्यो ओलंपिक में। किसमें? 2020 के टोक्यो ओलंपिक में, ध्यान रखना है। किस खेल से संबंधित है? ये जैवलिन थ्रो से संबंधित है, ठीक है, भाला फेंक से। अब देखिए एक सवाल पूछेंगे कि इंडिया की रैंक क्या थी, तो इंडिया की रैंक आप बता दीजिएगा। इंडिया की रैंक जो थी वो थी 48, किसमें? 48th रैंक थी। कब? 2020 के टोक्यो ओलंपिक में, ठीक है। भारत ने कुल पदक कितने जीते थे? टोटल पदक हमने जीते थे सात। कितने? सात। गोल्ड किसमें कितने जीते? एक। सिल्वर कितने जीते? दो। ब्रॉन्ज कितने जीते? चार। लीजिए इनके सामने लिस्ट है। टॉप पर कौन है? नीरज चोपड़ा जी, गोल्ड ये लेकर आए थे, ठीक है। सेकंड नंबर पे मीराबाई चानू, ठीक है, मीराबाई चानू और जो है रवि दाहिया, ठीक है, रवि दाहिया जो है दोस्तों क्या लेकर आए थे? सिल्वर मेडल, दो सिल्वर मेडल आए थे।
लवलीना बोरगोहेन, ठीक है, यहाँ पे इनका नाम आप बताएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद दोस्तों बजरंग पुनिया, कौन? बजरंग पुनिया, और इंडियन हॉकी टीम ये लेकर आई थी ब्रॉन्ज मेडल, ठीक है। तो इससे काउंट करेंगे तो सात आ जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्या बात है, आप लोगों ने आंसर कर दिया। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए, अच्छा मनी सप्लाई रेफर्स टू, देखिए पैसे की आपूर्ति को डैश संदर्भित करता है, ठीक है। क्या उसको हम लोग currency held by people of a country, currency with the RBI, currency held by the people of a country and currency with the commercial bank, या currency in account of the people. क्या होगा करेक्ट आंसर? शर्मा जी कह रहे सर सी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। पोखिता कह रहे सर सी होना चाहिए, शाहनी कह रहे सर सी होना चाहिए। तो जो लोग सी कह रहे हैं ना उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, ये याद रखिएगा। देखिए according to the John Keynes, जो कि दोस्तों बहुत ही फेमस प्रख्यात जो है अर्थशास्त्र मतलब इकोनॉमिस्ट है, उनको उनके हिसाब से देखिए आपको डेफिनेशन दिया है। According to the Keynes, supply of money is sum of currency issued by the central bank of a country and demand deposit held by the commercial bank of the country, ठीक है। उनके अकॉर्डिंगली आपको ये दिया गया है। जॉन केनीस दोस्तों एक फेमस जो है दोस्तों इकोनॉमिस्ट थे और ये मैक्रो इकोनॉमिक्स के लिए जाने जाते हैं। किसके लिए? मैक्रो इकोनॉमिक्स, ठीक है। इकोनॉमिक्स दो पार्ट में बटी है, माइक्रो और मैक्रो, तो ये मैक्रो के लिए जाने जाते हैं, ठीक है। चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, which state won the thirteenth hockey India senior women national championship in 2023? कह रहे हैं किस राज्य ने 2023 में तेरहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप जीती है? क्या वो महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उड़ीसा और झारखंड? किसने जीती थी फटाफट बताइए। तेरहवीं जो है दोस्तों hockey India senior women championship. Shivay बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। और किसने करेक्ट आंसर दिया है? नहीं नहीं, शिवाय का ही सिर्फ करेक्ट है अभी तक, और किसी उड़ीसा नहीं है दोस्तों, मध्य प्रदेश ने जीता था। वैष्णवी जी बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका, वैष्णवी जी का भी करेक्ट आंसर है। मध्य प्रदेश करेक्ट आंसर होगा, मध्य प्रदेश ने जीता था thirteenth senior women national championship, hockey national championship. आप यहां पर देख सकते हैं thirteenth hockey India senior women जो है चैंपियनशिप हुई थी, जिसमें दोस्तों मध्य प्रदेश ने अच्छा परफॉर्मेंस किया और मध्य प्रदेश इसको जीती भी थी। मध्य प्रदेश के अभी हाल ही में सीएम बदले हैं, वो कौन बन गए हैं? मोहन यादव, ठीक है, मोहन यादव बन गए हैं, ये ध्यान रखिएगा। इससे पहले शिवराज सिंह चौहान थे। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये भी याद रखेंगे। चलिए, which of the following is not stringed instrument, निम्नलिखित में से कौन सा जो है जो तत्व वाद्य यंत्र जो है वो दोस्तों तत्व वाद्य यंत्र नहीं है, मतलब स्ट्रिंग नहीं है, तार नहीं है उसमें। गिटार, सितार, वायलिन और ट्रम्पेट, जल्दी से बताइए। यहां पे दोस्तों आप एलिमिनेशन बड़े आराम से कर सकते हो। बोल रहे सर ट्रम्पेट, सर ट्रम्पेट दिखता कैसे है वो हम देख लेते हैं। ट्रम्पेट जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है ट्रम्पेट, ठीक है। ट्रम्पेट दिखता कैसे है? ट्रम्पेट जो है दोस्तों एक विंड इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है। ट्रम्पेट ये है, आप ट्रम्पेट को देख पा रहे हैं, ये ट्रम्पेट है, ठीक है, ध्यान रखेंगे ट्रम्पेट, ठीक है। ये दोस्तों देखिए इंस्ट्रूमेंट आपको दोस्तों तीन प्रकार के मिलेंगे। मैंने आपको क्या कहा, तीन प्रकार के। कौन कौन से? एक तो मिलेगा दोस्तों विंड इंस्ट्रूमेंट, जिसको दोस्तों हवा से बजाया जाता है, ठीक है। दूसरा होता है प्रिकर्शन इंस्ट्रूमेंट, कौन सा होता है? प्रिकर्शन, जिसको दोस्तों सतह जो है खिंची होती है, जैसे तबला, ढोलक वगैरह, ठीक है। और तीसरा होता है कौन सा? स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट, जिसमें तार लगी होती है। तो स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट के देखिए आपको एग्जाम्पल यहाँ पर है, स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट जैसे वायलिन हो गया, ठीक है, फिर उसके बाद वायोला हो गया, डबल बेस हो गया, बंजो हो गया, मैंडोलिन हो गया, हार्प हो गया, गिटार हो गया, वायलिन हो गया, संतूर हो गया, ये सब क्या है दोस्तों? ये दोस्तों स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट है, इनमें तार लगी होती है, ठीक है। बाकी दोस्तों प्रिकर्शन कैसा होगा? प्रिकर्शन जिसमें सतह खिंची हो, जैसे घटम, घटम हो गया, ठीक है, तबला हो गया, कौन सा हो गया? तबला हो गया, ढोलक हो गया, ठीक है, ये सब प्रिकर्शन है। विंड वाले कौन से हो जाएंगे? जैसे हारमोनियम हो गया, ठीक है, हारमोनियम हो गया, ठीक है, उसके अलावा सहनाई हो गए, ठीक है, सहनाई हो गया, ये सब जो है विंड इंस्ट्रूमेंट है। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। देखिए Pandit Shiv Kumar Sharma is player of dash. देखिए पंडित शिव कुमार शर्मा जो है किसके वादक हैं? क्या ये मैंडोलिन के हैं, संतूर के हैं, सितार के हैं या वीणा के? क्या बजाते हैं दोस्तों पंडित शिव कुमार जी? जल्दी से बता दीजिए फटाफट से, यहाँ पे फटाफट बताएंगे। यहाँ पे कह रहे हैं सर होना चाहिए बी ऑप्शन, बी ऑप्शन, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा बी ऑप्शन। संतूर जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Santoor is the correct answer, ये ध्यान रखेगा। पंडित शिव कुमार शर्मा जी के अलावा दोस्तों और भी जो है दोस्तों आपके सामने जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं वो लिस्ट ये रही। देखिए संतूर से पंडित शिव कुमार शर्मा पूछे जाते हैं, भजन सपूरी पूछे जाते हैं, ध्यान रखेगा। सरोज से अलाउद्दीन खान, अली अकबर खान, अमजद अली खान, बहुत यहाँ पे बुद्धदेव और बहादुर शरण रानी और जरीन एस शर्मा। सितार से पंडित रविशंकर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं पंडित रविशंकर। शाहिद परवेज खान, बुदतिया मुखर्जी, अनुष्का शंकर जो है दोस्तों पूछी जा चुकी हैं, अनुष्का शंकर ध्यान रखेंगे। और हरशंकर भट्टाचार्य, ठीक है, निखिल बनर्जी पूछे जा चुके हैं, निखिल बनर्जी पूछे गए हैं, विलायत खान पूछे जा चुके हैं एग्जाम में, ठीक है। फिर इस तरीके से आपको ये पूरी लिस्ट जो है यहां पर देखने को मिल जाएगी, सारे जो है दोस्तों इंस्ट्रूमेंट और उनके जो है दोस्तों वादक कौन है वो यहां पर आपको मिल जाएंगे। जस्ट अ मिनट दोस्तों, तो अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है, सभी लोग आंसर करेंगे फटाफट से। यहाँ पे यहाँ पे क्वेश्चन क्या कर रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि the forward bloc was founded by, forward bloc जो था ये किसके द्वारा जो है स्थापित किया गया था? जो है सरदार सिंह राणा, सुभाष चंद्र बोस, जयप्रकाश नारायण और लक्ष्मी सहगल। जल्दी से बताइए फटाफट से। सुभाष चंद्र बोस कह रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। सुभाष चंद्र बोस ने 1939 में जो है स्थापित किया था। उस समय ऑल इंडिया रेडियो में जो है दोस्तों ये घोषणा भी की गई। देखिए एआईआर जो है Netaji Subhash Chandra Bose formed the forward bloc on third May 1939, ठीक है, तो सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा स्थापित की गई थी। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Bhavai, Bhavai is the traditional theatre form of which Indian state? करें भवई जो है ये किस भारतीय राज्य का जो है एक पारंपरिक नृत्य शैली है? गुजरात, नागालैंड, तमिलनाडु और कर्नाटका। कहाँ का है भवई? वेरी गुड, जो लोग कह रहे हैं गुजरात गुजरात, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और जिन्होंने अभी तक दोस्तों शेयर और लाइक नहीं किया फटाफट से एक बार शेयर और लाइक भी करते हुए चलेंगे, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? गुजरात हो जाएगा। अब देखिए गुजरात में कुछ और भी दोस्तों फेमस डांसेस है, जैसे कि आप देखोगे गरबा डांस हो गया, डांडिया हो गया, ठीक है, त्रिपाणी हो गया, भवई हो गया। भवई आपसे पूछा गया था तो भवई कहाँ का है? गुजरात का है। एक चीज और याद रखिएगा, अभी दोस्तों दो हज़ार तेईस में, 2023 में जो है यूनेस्को इंटेंजिबल साइट में अगर हम बात करें तो किसको रख दिया गया है? गरबा डांस को। ये ध्यान रखिएगा, ये आपसे पूछा जा सकता है किस डांस को यूनेस्को ने अभी रिकॉग्नाइज किया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल यहां पे देखिए, अलग-अलग राज्यों के अलग-अलग जो फोक डांस है वो आपको इस मैप से देखने को मिल जाएगा। ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पे। कहां पे? टेलीग्राम पे। टेलीग्राम पे जो लोग नहीं जुड़े हैं जुड़ जाइएगा। At the rate Gaurav sir Testbook आपको सर्च करना है, वहां पर आपको एक पब्लिक ग्रुप मिलेगा, उसको ज्वाइन करिएगा, वहां पर सारा ये सब मिल जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। Who were the leader of the Santhal revolt? कह रहे हैं संथल विद्रोह के नेता कौन थे? क्या सिद्धू एंड कान्हू, या फिर गौरक, गौरक्षनी भगत एंड केशव चंद्र रॉय, या फिर शंभुनाथ पाल और कोरा मलय, और जरा भगत और बलराम भगत? कौन थे दोस्तों? ए ऑप्शन, ए ऑप्शन जिन लोग कह रहे हैं वो उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। 1855-56 में दोस्तों इसकी शुरुआत हुई थी, और इसकी शुरुआत जो हुई थी वो हुई थी झारखंड में। कहां पे? झारखंड में। दो भाई थे दोस्तों जो कौन सी जनजाति को बिलोंग करते थे? संथल जनजाति को, ठीक है, संथल जनजाति को। क्या नाम था? सिद्धू मुर्मू और कान्हू मुर्मू, ठीक है। इन्होंने दोस्तों ये शुरू किए थे, याद रखिएगा ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा गया था कि ये कब दोस्तों किस वर्ष में आया था, तो 1855-56 में झारखंड में शुरू किया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, Tamasha. Tamasha is the traditional folk theatre form of dash. कह रहे तमाशा किसका पारंपरिक लोक नाट्य नृत्य है? क्या महाराष्ट्र का है, पंजाब का है, उड़ीसा का है या बिहार का है? कहाँ के लोग तमाशा करते हैं? तमाशा ज्यादा करते हैं, ठीक है। अब जब तमाशा ज्यादा करेंगे तो यूपी के लोग भी नौटंकी करेंगे, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो महाराष्ट्र के लोग तमाशा ज्यादा करते हैं, और नौटंकी डांस कहाँ का है? यूपी का है। ऐसे आप लोगों ने याद किया था ना कि जब भाई एक नौटंकी करेगा तो दूसरा तमाशा करेगा, और दूसरा तमाशा करेगा तो दूसरा नौटंकी करेगा, है ना। तो महाराष्ट्र में देखिए लावनी, नकाता, कोली, लेजिम, लेजिम पूछा जा चुका है, ठीक है, आप लोगों से लावनी पूछा जा चुका है, गाफा, दही कला, दस अवतार और बोहादा डांस, ये बड़े इंपॉर्टेंट डांस है जो आपसे कई बार पूछे जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़े आप अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप सभी लोग आंसर करेंगे, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? अब देखिए आप कह रहे हैं dash was the first sultan to invade South India. कह रहे हैं दक्षिण भारत पर आक्रमण करने वाला पहला सुल्तान कौन सा था, ठीक है। क्या वो जो है दोस्तों शिहाबुद्दीन मसूद, अलाउद्दीन खिलजी, जौना खान खिलजी और जो है यहाँ पे है जलाउद्दीन फिरोज फिरोज खिलजी। जल्दी से बताइए। कह रहे sir B option, B option बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अलाउद्दीन खिलजी जो है करेक्ट आंसर होगा। ये खुद को क्या कहता था? सिकंदर ए साहनी कहता था। क्या कहता था? सिकंदर ए साहनी, मतलब दूसरा सिकंदर खुद को कहता था, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा कौन से वंश का सुल्तान था, तो ये खिलजी वंश का। खिलजी वंश ने कब से कब तक राज किया था? पंद्रह बारह सौ नब्बे से लेके तेरह सौ बीस तक राज किया था, ठीक है। खिलजी वंश का दोस्तों संस्थापक कौन था, मतलब फाउंडर कौन था? तो जलाल उद्दीन खिलजी। कौन था? जलाल उद्दीन खिलजी था, ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जा सकता है, ठीक है। दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी ऐसा पहला राजा था जिसने दोस्तों लैंड मेजरमेंट सिस्टम लेकर आया। क्या आया? जमीन को मापने के लिए लैंड मेजरमेंट सिस्टम लेकर आया, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं और क्या लेकर आया, परमानेंट स्टैंडिंग आर्मी लेकर आया, सबसे बड़ी परमानेंट स्टैंडिंग आर्मी, ठीक है। अच्छा, अगर आपसे पूछेंगे कि इसने दक्षिण भारत में किसको भेजा था, तो आपको ध्यान रखना है इसने अपने कमांडर मलिक कफूर को भेजा था, ठीक है। और मलिक कफूर जो है वहां पे जीत कर आया था, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, Savita Mehta is a classical dancer of which classical dance form, ठीक है। सविता मेहता जो है ये किस नृत्य शैली की शास्त्रीय नृत्यांगना है? मणिपुरी, कुचिपुड़ी, कथक और मोहिनीअट्टम। फटाफट से बताइए करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा। आ, यहाँ पे सर कथक होना चाहिए, ओके। तो कुछ लोग ए ऑप्शन ए ऑप्शन कह रहे हैं, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जो लोग यहाँ पर कह रहे हैं ए ऑप्शन उनका करेक्ट होगा। मणिपुरी, मणिपुरी जो है ये मणिपुर में किया जाता है। कहाँ पे किया जाता है? मणिपुर में किया जाता है। इसके फेमस डांसर जो हैं झावेरी सिस्टर हैं। कौन है? झावेरी सिस्टर हैं। और उनके अलावा जो है दोस्तों बिपिन सिंह। कौन है? बिपिन सिंह, नाम तो सुना ही होगा, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अच्छा, in which year Sultan Iltutmish daughter Razia Sultan became Sultan? कह रहे हैं कि सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी जो है रजिया सुल्तान वो किस वर्ष में राजा बनी, रानी, राजा तो मतलब रानी बनी, है ना। बारह सौ छब्बीस, बारह सौ छत्तीस, बारह सौ अड़तीस और बारह सौ छियालीस। फटाफट से बताइए। यहाँ पे छत्तीस छत्तीस कह रहे हैं, तो जो लोग छत्तीस कह रहे हैं तो बिल्कुल छत्तीस का आंकड़ा है ना, छत्तीस यहाँ पे बिल्कुल याद रखिएगा, ठीक है। रजिया सुल्तान जो है बारह सौ छत्तीस से कब तक बनी रही थी? तो सुल्तान बनी रही थी बारह सौ चालीस तक, ठीक है। अच्छा, इसकी, इसका विवाह किसके साथ हुआ था? अगर पूछेंगे रजिया सुल्तान का विवाह किसके साथ, अल्तुनिया के साथ हुआ था क्या या फिर किसी और के साथ हुआ था? सभी लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है, ये याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन। और ये दोस्तों एकमात्र सुल्तान बनी थी, ओनली वुमेन, ठीक है, ओनली वुमेन जिसने दिल्ली पर राज किया, ठीक है, ओनली वुमेन जिसने दिल्ली पर राज किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, which of the following team is the winner of the Indian Premier League 2023? कह रहे हैं निम्नलिखित में से दोस्तों कौन सी टीम इंडियन प्रीमियर लीग में 2023 की विजेता रही है? क्या Mumbai Indians, Gujarat Titan, Royal Challenger Bangalore और चेन्नई सुपर किंग? फटाफट से बताइए। चेन्नई सुपर किंग जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर आईपीएल 2023 की अगर हम बात करते हैं तो फाइनल मैच जो है किसके किसके बीच में हुआ? Chennai Super King and Gujarat Titan के बीच में हुआ था। जीत किसकी मिली दोस्तों? चेन्नई सुपर किंग। ये कौन सी बार दोस्तों? ये पांच टाइम जीत चुका है, ठीक है, ये पांचवी बार जीता था, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, फाइव टाइम। ऑरेंज कैप किसको दिया गया था? तो ऑरेंज कैप दिया गया था शुभमन गिल को। किसको दिया गया था? शुभमन गिल को दिया गया था, ये ध्यान रखिएगा। और दोस्तों पर्पल कैप किसको दिया गया था? पर्पल कैप, तो पर्पल कैप ध्यान रखिएगा, ये दिया गया था मोहम्मद शमी को। किसको? मोहम्मद शमी को। और मोहम्मद शमी अभी न्यूज में फिर से हैं, क्यों? क्योंकि इनको अर्जुन अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया है, अर्जुन अवार्ड के लिए इनको नॉमिनेट किया गया है दो हज़ार तेईस, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े।
अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा। यहां पे पूछ रहे हैं कि where did Buddha preach his first sermon. कह रहे बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहां दिया था? क्या वो काशी में दिया था, सारनाथ में दिया था, कुशीनगर में या फिर बोधगया में? कहां पर दिया था इन्होंने पहला उपदेश, जल्दी से बताइए। यहां पे सारनाथ, सारनाथ कह रहे हैं, यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सारनाथ, ठीक है, ध्यान रखिएगा। पहला उपदेश, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। आपसे पूछा जाता है कि फर्स्ट डिसिपल, इंग्लिश में कहेंगे फर्स्ट डिसिपल, ठीक है, पहला उपदेश कहां पे दिया? सारनाथ में। किस लैंग्वेज में दिया था ये पूछा जाए, किस भाषा में दिया गया था, तो आप कहेंगे वो थी पाली भाषा। कौन सी थी? पाली, ठीक है, पाली लैंग्वेज थी, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। अच्छा, जब उन्होंने पहला उपदेश दिया था उसको कहते क्या है? तो उसको कहा जाता है धर्म चक्र परिवर्तना। क्या कहते हैं? धर्म चक्र परिवर्तना कहते हैं, ठीक है, परिवर्तना, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रख लेना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पे कह रहे हैं who has won best actor award in the 69th national film award. कह रहे हैं कि बताइए उनहत्तरवें जो है राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार से सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? क्या वो अल्लू अर्जुन ने, अक्षय कुमार ने, रामचरण ने या फिर प्रभास ने? किसने जीता था? वेरी गुड, अल्लू अर्जुन। अल्लू अर्जुन जो लोग कह रहे हैं उनका यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों? करेक्ट आंसर हो जाएगा। इन्होंने उनहत्तरवें राष्ट्रीय जो है फिल्म पुरस्कार में बेस्ट एक्टर का जो है दोस्तों खिताब जीता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, फटाफट से आंसर करते हुए चलिएगा जिससे आपका पूरा रिवीजन होता चले, ठीक है। चलिए अगला question, the Buddha's teaching have been reconstructed from stories found mainly in the dash. कह रहे बुद्ध की जो है शिक्षाएं कथाओं से पूर्वचरित की, की गई जो मुख्यतः डैश में पाई, आ, पाई जाती है। क्या भगवत गीता, कुरान, बोधिवस्ता या फिर सुत पिता का? करेक्ट आंसर बताइए। कह रहे सर सुत पिता का होना चाहिए, रिया, योकोहामा, ठीक है, शिवाय, मंजीत, जो लोग डी ऑप्शन करें उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। देखिए त्रिपिटका अगर पूछेंगे किस धर्म से संबंधित है त्रिपिटका, तो आप कहेंगे कि बौद्ध धर्म से संबंधित है। पहला कौन सा है? तो विनय पिताका है। दूसरा अगर हम बात करें सुत पिताका है, और तीसरा जो है दोस्तों कौन सा है? अभिधम्मा, ठीक है, ये तीन पिताका हैं, ये ध्यान रखिएगा। पिताका का मतलब होता है दोस्तों बास्केट, ठीक है, बास्केट, ठीक है। तीन दोस्तों बास्केट में क्या किए गए थे? पाम, पाम जो लीव्स होती हैं उनमें लिख के जो है इसको रखा गया था, इसलिए इसको कहा जाता है त्रिपिटका, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पे कह रहे हैं Amanpreet Singh recently secured a gold medal in the international sporting event, he is associated with which sport. ठीक है, कह रहे हैं कि अमनप्रीत सिंह ने जो है हाल ही में एक अंतरराष्ट्रीय खेल स्पर्धा में स्वर्ण पदक हासिल किया है, वह किस खेल से संबंधित है? वेट लिफ्टिंग, रेसलिंग, शूटिंग और आर्चरी। क्या होगा करेक्ट आंसर जल्दी से बताइए दोस्तों, एक घंटे के अंदर अपन को ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन करने हैं। डी ऑप्शन, डी ऑप्शन कह रहे हैं, तो करेक्ट आंसर यहां पे हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर थ्री, शूटिंग से संबंधित है, नाम है अमनप्रीत सिंह, ठीक है। अगर आपसे पूछेंगे अवनी लखेरा, अवनी लखेरा किससे संबंधित है, तो भी आप आंसर करेंगे क्या? शूटिंग, ठीक है। अगर आपसे पूछेंगे मनु भाकर, मनु भाकर, तो भी आप कहेंगे शूटिंग से, ठीक है।
सौरभ चौधरी, ठीक है, सौरभ चौधरी अगर पूछेंगे तो वो भी शूटिंग से याद रखेंगे। ईशा सिंह, ईशा सिंह भी जो है किससे संबंधित है, तो शूटिंग से संबंधित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े, अगला सवाल आपके लिए ये रहा। यहां करें who was the first ruler of the Pala dynasty, Pal वंश का पहला शासक कौन था? सीधी सी बात है दोस्तों, हु वाज द फाउंडर, ठीक है, देवपाल, रामपाल, गोपाल और महिपाल। जल्दी से बताइए फाउंडर कौन था? सर दो बजे क्लास नहीं होगी, बनीता जी दो बजे भी क्लास होगी, डोंट वरी। ये तो आपके दोस्तों डिमांड पे था कि एक रिवीजन क्लास की जाए, इसलिए इस सेशन को रखा गया है, वो भी होगा, ठीक है। यहाँ पे जी हाँ, जो लोग ऑप्शन नंबर कह रहे हैं गोपाल, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। आपसे पूछा जाता है दोस्तों नालंदा यूनिवर्सिटी जो है ये किसने बनवाया था, ठीक है, कौन सा नालंदा यूनिवर्सिटी किसने बनवाया था? तो आप क्या कहते हैं कि कुमार गुप्त ने बनवाया था, ठीक है, किसने कहते हैं? कुमार गुप्त ने बनवाए थे, ठीक है। अगर आपसे पूछेंगे कि विक्रमशिला यूनिवर्सिटी, ठीक है, कौन सी विक्रमशिला यूनिवर्सिटी जो है ये किसके द्वारा बनवाई गई थी, फटाफट से बता दीजिए मुझे नाम कि विक्रमशिला यूनिवर्सिटी किसके द्वारा बनवाई गई और वो पाल वंश के राजा थे, जल्दी से आंसर बता देंगे फटाफट से। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं, वेरी गुड, धर्मपाल, बहुत बढ़िया, धर्मपाल यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है, धर्मपाल जी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपके लिए रहा, recently the Rajmarg Yatra app has been launched by which of the following organisation. अभी देखिए हाल ही में करंट अफेयर का सवाल है, एक ऐप लॉन्च किया गया जिसका नाम है राजमार्ग यात्रा ऐप। ये दोस्तों किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया था ये आपको बताना है, या किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा लॉन्च किया गया, मतलब किस संगठन, National Highway Authority of India, National Highways and Infrastructure Development Limited, या Central Public Work and Department, या फिर बोर्ड यहाँ पे बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। जल्दी से बताइए करेक्ट आंसर। कह रहे सर नहाई नहाई नहीं नहीं बिल्कुल नहीं नहाई, क्योंकि ठंड है तो नहाई नहीं, <laughs> ठीक है, हंसी मजाक की बातें हैं, नहाई बिल्कुल नहाई है, ठीक है, National Highway Authority of India, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़े, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए द रेलवे सिस्टम कनेक्टिंग जो है Saint Petersburg to Vladivostok is dash. कह रहे सेंट पीटर्सबर्ग को व्लादिवोस्तोक से जोड़ने वाली रेलवे प्रणाली डैश है, the Altai railway, the Amur railway, Trans Baikal railway और ट्रांस साइबेरियन रेलवे। कौन सा हो जाएगा? थर्ड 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 तो कह रहे हैं जो फोर्थ, अच्छा फोर्थ, जो लोग फोर्थ कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्रांस साइबेरियन रेलवे, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। अच्छा आपको ये बताना है कि हमारे भारत में जो पहली रेल चली थी वो कितने किलोमीटर चली थी, ये आपको बताना है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में होमवर्क नंबर वन, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया है आपके एसएससी में, लेकिन हो सकता है IB SA में भी पूछ लिया जाए, तो आपको बताना है कितने किलोमीटर चली थी, ठीक है, कब चली थी ये नहीं बताना है। अगला question, launched in the August 2023 book Drunk on Love the Life Vision and the Songs of Kabir is written by dash. देखिए अगस्त 2023 में एक पुस्तक जो है दोस्तों लॉन्च की गई थी जिसका नाम है Drunk on Love the Life Vision and Songs of Kabir dash द्वारा लिखी गई है। झुम्पा लहरी, किरण देसाई, विपुल, विपुल रिखी और अरविंद अडिगा। किसके द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है जल्दी से बताइए।
कह रहे सर किरण देसाई होने चाहिए, किरण देसाई, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे कौन हो जाएंगे? करेक्ट आंसर हो जाएंगे यहाँ पे विपुल रिखी करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अरविंद अडिगा जी की दोस्तों पुस्तक है व्हाइट टाइगर, कई बार एग्जाम में पूछी जाती है, ये ध्यान रखिएगा, कौन सी? व्हाइट टाइगर। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, which among the following international boundaries is the longest. आपसे कह रहे हैं निम्नलिखित में से दोस्तों कौन सी जो है अंतरराष्ट्रीय सीमा सबसे लंबी है? Indo Bangladesh, Indo Myanmar, Indo China और इंडो पाक, कौन सी सबसे बड़ी है जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर होना चाहिए इंडो बांग्ला, इंडो बांग्ला, तो बिल्कुल इंडो बांग्ला सबसे लंबी है। क्यों? चार हजार छियानवे किलोमीटर है भैया, चार हजार छियानवे किलोमीटर। इंडो म्यांमार तो दोस्तों एक हजार छह सौ तेरह समथिंग किलोमीटर है, ठीक है। इंडो चाइना तीन हजार समथिंग किलोमीटर, ठीक है, तीन हजार, और ये भी तीन हजार समथिंग किलोमीटर है, ठीक है। तो सबसे लंबी तो यही हुई ना, चार हजार किलोमीटर, ये ध्यान रखिएगा आपको, ठीक है। सबसे छोटी अगर पूछेंगे तो इंडिया अफगानिस्तान है, ठीक है, कौन सी? इंडिया अफगानिस्तान है। इंडिया अफगानिस्तान की कितनी है बॉर्डर? तो एक सौ दो किलोमीटर, ठीक है, ये सबसे छोटी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, the first English factory was set up on the bank of the river dash in 1651। कह रहे हैं सोलह सौ इक्यावन में डैश नदी के तट पर जो है पहला अंग्रेजी कारखाना स्थापित किया गया था। कहां पे? सोन नदी के किनारे, यमुना नदी, गंगा नदी और हुगली नदी। किस नदी के किनारे स्थापित किया गया था? यहां पे कह रहे sir Hooghly, Hooghly option number D, तो जो लोग डी कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। हुगली नदी के किनारे ही दोस्तों कौन सा शहर बसा हुआ है? कोलकाता बसा हुआ है क्या? ठीक है भैया। आपसे पूछेंगे विलियम फोर्ट कहां पे स्थापित किया गया था? तो विलियम फोर्ट जो है वो स्थापित किया गया था कोलकाता में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए, which of the following statement best describe the carbon footprint. कह रहे हैं निम्नलिखित में से दोस्तों कौन सा कथन जो है कार्बन फुटप्रिंट, आपने एक शब्द सुना होगा कार्बन फुटप्रिंट, ठीक है, ये एनवायरनमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है। उसका सबसे अच्छा वर्णन क्या करता है? Carbon dioxide released into the atmosphere as a result of the activities of a particular individual, organisation और कम्युनिटी, या फिर green house gases emitted by the industries contributing to the global warming, या फिर carbon emission released by the burning of jet fuel, या increase in the carbon content of the atmosphere due to the felling of trees. Correct answer बताइए क्या होगा? बी को लॉक कर दे हिमांशु जी कह रहे हैं, तो बी को लॉक कर देते हैं हिमांशु जी के आंसर को, और हिमांशु जी यहां पर ए ऑप्शन करेक्ट होगा। Carbon dioxide release into the atmosphere as a result of the activities of a particular individual, organisation और कम्युनिटी। हमारे द्वारा दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड कितना उत्सर्जित किया जा रहा है एनवायरनमेंट में, उसको हम लोग कहते हैं कार्बन फुटप्रिंट। और इसको कम करने की बात भी की गई है कि कार्बन फुटप्रिंट हमें कम करना है, ठीक है, और जो कार्बन फुटप्रिंट कम करेगा तो दोस्तों उस पर क्या लगेगा? टैक्स कम लगेगा, ऐसा बोला गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। तो दोस्तों यहाँ पे जो लॉक किया था हिमांशु जी ने, गलत आंसर हो गया। तो अब केबीसी में दोस्तों यहाँ पर आपका जो है <laughs> ये हंसी मजाक की बातें हैं, लेकिन कोई बात नहीं। Which of the following is a tributary of Indus, जल्दी से बताइए निम्नलिखित में से दोस्तों कौन सी सिंधु की सहायक नदी है? जस्कर, सोन, चंबल और यमुना। करेक्ट आंसर बताइए।
कोई बात नहीं हिमांशु, मिस्टेक होता है मुझे पता है, बट हाँ कम से कम आप आंसर कर रहे हो, कॉन्फिडेंस है, वो बहुत अच्छी चीज है, ठीक है। चलिए यहाँ पे रिवीजन कर लीजिए, गलती यहाँ पे हो जाएगी चलेगा, एग्जाम में ना करें। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका जस्कर रिवर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। सोन नदी किसकी है? गंगा नदी की है, ठीक है। सोन नदी किसकी है? गंगा नदी की सहायक नदी है, ठीक है। चंबल नदी किसकी सहायक नदी है? यमुना की है। यमुना किसकी सहायक नदी है? गंगा की है। बचा एक ही ऑप्शन, उसी को टिक लगा देते, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। Where is the Valmiki national park is located? Valmiki राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों कहां स्थित है? क्या यह मध्य प्रदेश में है, अरुणाचल प्रदेश, बिहार और उत्तराखंड? दोस्तों एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान इस, ये इस राज्य में है। किस राज्य में? तो ये कह रहे हैं सर बिहार में है। तो चलिए, तो बिहार वाले भैया बिल्कुल सही आंसर कह रहे हैं, ठीक है, बिहार बिल्कुल करेक्ट। एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान आपको वहां पर देखने को मिलता है वाल्मीकि नेशनल पार्क, जो कि फेमस नेशनल पार्क है। सिमिलरली यूपी में भी आपको एक ही मिलेगा, दुधवा नेशनल पार्क। कौन सा? दुधवा नेशनल पार्क मिलेगा, ठीक है। सबसे ज्यादा नेशनल पार्क आपको मध्य प्रदेश में मिलेंगे, बारह नेशनल पार्क आपको मिलेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। Which among the following peaks is the highest peak of the Jharkhand? कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सी जो है चोटी झारखंड की सबसे ऊंची चोटी है? कांगतो, गिर, गिरनार, अनाईमुडी और जो है यहाँ पे आ, पारसनाथ। कौन सी सबसे ऊंची चोटी है झारखंड की, ये आपको बताना है। कह रहे सर पारसनाथ होना चाहिए, भनिता कह रहे हैं, शर्मा जी भी कह रहे हैं, ब्लैक शाइन भी कह रहे हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जो लोग पारसनाथ कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा। अब देखिए झारखंड की बात करें तो झारखंड के सीएम कौन है? हेमंत सोरेन है। क्या? हेमंत सोरेन, ठीक है, मुख्यमंत्री है हेमंत सोरेन। अच्छा, गवर्नर राज्यपाल पूछेंगे तो सीपी राधाकृष्णन। कौन है? सीपी राधाकृष्णन, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, अगला सवाल। अगला सवाल, human activities that causes climate change on the earth include. देखिए पृथ्वी पर जो जो है यहाँ पे जलवायु परिवर्तन परिवर्तन का कारण बनने वाली मानवीय जो है मानवीय गतिविधियों में शामिल है। Use of aerosol cans, agricultural activities, burning of forest या ऑल ऑफ द अबव. दोस्तों जो हमारे क्लाइमेट चेंजेस देखने को मिल रहे हैं उनमें रीजन क्या है? तो सब कह रहे हैं सर ऑल ऑल ऑल, तो करेक्ट आंसर होगा ऑल ऑफ द अबव. ये आपका एनवायरनमेंट वाला पार्ट का क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। Next question, which of the following river form the Dhuandhar fall? ठीक है, बड़ा फेमस फॉल है। निम्नलिखित में से दोस्तों कौन सी जो है नदी धुआंधार जलप्रपात बनाती है? तापी, नर्मदा, गोदावरी और महानदी। दोस्तों पश्चिम में बहने वाली ये सबसे बड़ी नदी है जिसका उद्गम अमरकंटक मध्य प्रदेश में होता है और इस नदी के किनारे एक फेमस शहर है, महत्वपूर्ण शहर है, ठीक है, जिसका नाम है जबलपुर। और यह आंसर हो जाएगा नर्मदा। इसकी लंबाई जो है तेरह सौ बारह किलोमीटर है, ठीक है, तेरह सौ बारह किलोमीटर। चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं। Which of the following convention is related to the ozone depletion? ठीक है, करें निम्नलिखित में से कौन सा सम, जो है यहाँ पे सम्मेलन ओजोन क्षरण से संबंधित है? Kyoto protocol, earth summit, Montreal protocol और स्टॉकहोम कन्वेंशन। यहां पे जल्दी से बताइए। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, वेरी गुड। अच्छा, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आया कब था जल्दी से बता दीजिए फटाफट से। 1987 में आया, 1971 में आया, 1997 में आया, कब आया ये फटाफट से बता दीजिए। अच्छा, ओजोन डे हर साल मनाया जाता है, ओजोन दिवस, ठीक है, कब मनाते हैं? सिक्सटीन्थ ऑफ सितंबर को मनाया जाता है, 16 सितंबर को। वेरी गुड, बहुत बढ़िया।
1997 दोस्तों जो 1997 कह रहे हैं प्लीज एक बार चेक जरूर करिएगा, ठीक है। आगे बढ़, अच्छा क्योटो प्रोटोकॉल किससे था? ग्रीन हाउस गैस को कम करने के लिए, ठीक है। और Montreal protocol ozone depleting substance को कम करने के लिए, जैसे कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन को कम करो, ठीक है, ये सब जो है दोस्तों इनको कम करना था, ठीक है, फ्रीऑन्स को कम करो। Which is the which is not constituent of an atom, कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा परमाणु का भाग नहीं है? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और फोटॉन, कौन सा पार्ट नहीं है इसमें दोस्तों जल्दी से बताइए एटम का। आ, हाँ, स्ट्रेटोस्फीयर में मौजूद होता है ओजोन, बिल्कुल सिवाय जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, डी जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? जे जे थॉम्सन ने की थी। किसने की थी? जे जे थॉम्सन ने की थी, ठीक है। प्रोटॉन की खोज किसने की थी? तो गोल्डस्टीन ने। किसने की थी? गोल्डस्टीन ने की थी, ठीक है। अगर गोल्डस्टीन नहीं दिया है तब आप रदरफोर्ड लगा देंगे, अगर रदरफोर्ड दिया हुआ है, ठीक है, दोनों दिए हैं तो आपको गोल्डस्टीन टिक लगाना है। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? चैडविक ने की थी। किसने? चैडविक ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, अगला सवाल, the value of acceleration due to gravity of earth. देखिए पृथ्वी पर गुरुत्व जो है यहाँ पे गुरुत्व त्वरण त्वरण का मान क्या है? Is the least on the equator, is the least on the pole, increase from the pole to equator, या is the same on the pole and equator? जल्दी से बताइए। यहाँ पे क्या सर इक्वेटर ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं दोस्तों, ऑप्शन नंबर वन करेक्ट होगा। क्यों? क्योंकि देखिए ये है पृथ्वी, ठीक है, ये है दोस्तों नॉर्थ पोल, ये है साउथ पोल, तो नॉर्थ और साउथ पे जो है दोस्तों ग्रेविटी सबसे ज्यादा होती है, ठीक है, सबसे ज्यादा होती है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, सबसे ज्यादा। सबसे कम होती है कहां पर? इक्वेटर पर। इक्वेटर पर सबसे भूमध्य रेखा जो होती है उस पर सबसे कम होती है। हमसे क्या कह रहे हैं, पहले वाले में कह रहे हैं कि लीस्ट ऑन इक्वेटर, तो सीधी सी बात है लीस्ट ऑन इक्वेटर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। दूसरा कह रहे हैं लीस्ट ऑन पोल, हमने तो कहा सबसे ज्यादा होता है, तो लीस्ट कैसे हो सकता है, ठीक है। Increases from pole to equator, मतलब पोल से इक्वेटर की तरफ आ रहे हो तो बढ़ रहा है, जबकि घटता है, पोल से इक्वेटर की तरफ आओगे घटेगा, तो ये भी गलत हो गया। Is the same on pole और इक्वेटर, यहां पे दोस्तों सबसे ज्यादा, यहां सबसे कम, कैसे बराबर हो सकते हैं, तो ये भी स्टेटमेंट गलत। पहला सही है, जल्दबाजी में गलत मत करिए, थोड़ा सा सोचिए समझिए, हालांकि हम जल्दी कर रहे हैं क्वेश्चन बट ठीक है, थोड़ा सा फिर भी आपको करना पड़ेगा। Which of the following is known as laughing gas, निम्नलिखित में से जो है किसे हंसाने वाली गैस के रूप में जाना जाता है? Nitrous oxide, chlorofluorocarbon, carbon monoxide और अमोनिया। जल्दी से बता दीजिए फटाफट से। यहां पे करेक्ट आंसर कह रहे हैं सर अमोनिया, अमोनिया होना चाहिए, करेक्ट आंसर यहां पे भैया नाइट्रस ऑक्साइड होगा, N2O। क्या होगा? N2O, nitrous oxide. आप लोगों ने हाउसफुल मूवी देखी होगी जहां पर दोस्तों हाथ से गैस निकल जाती है सिलेंडर से और लोग हंसना स्टार्ट कर देते हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, अगला सवाल, which of the following material is suitable for water purification, कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सी सामग्री जल शोधन के लिए उपयुक्त है? क्या वो जियोलाइट है, एब्स्टोस, यहाँ पे एब्सेस्टोस है या फिर क्वार्ट्ज है? क्या होगा करेक्ट आंसर फटाफट बताएं।
यहां पर ए ऑप्शन कह रहे हैं, कुछ लोग बी ऑप्शन कह रहे हैं। करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा आपका A option, zeolite is the correct answer, ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला सवाल आपके लिए, अच्छा, who among the following known as the father of plant pathology, कह रहे हैं निम्नलिखित में से किसे जो है पादप रोग विज्ञान के जो है जनक के रूप में जाना जाता है? एंटोनी वॉन लुवेनहॉक, जो है एंटन दी बैरी, लुइस पास्चर और एरिस्टोटल, किसको जाना जाता है फटाफट से बताइए। यहां पे कह रहे सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर वन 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 जो लोग कह रहे हैं उनका यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहां पे भैया एंटोन दी बैरी, ठीक है, एंटोन वॉन लुवेनहॉक नहीं होंगे, ये ध्यान रखिएगा। अच्छा, फादर ऑफ सर्कुलेटरी सिस्टम, ठीक है, फादर ऑफ सर्कुलेटरी आपसे कई बार पूछा जाता है, तो फादर ऑफ सर्कुलेटरी किसे कहते हैं? विलियम हार्वे को कहते हैं। किसको कहते हैं? विलियम हार्वे को कहते हैं, ठीक है। फादर ऑफ सेल किसे कहते हैं? फादर ऑफ सेल किसे कहते हैं? सेल मतलब जो दोस्तों शरीर में होती है वो वाली सेल नहीं, ठीक है। सेल किसको कहते हैं? रॉबर्ट हुक को कहते हैं। किसको कहते हैं? रॉबर्ट हुक को कहते हैं, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल यहां पूछ रहे हैं jaundice, jaundice is a disease of dash, कह रहे हैं पीलिया एक डैश से संबंधित बीमारी है, किससे? लीवर से, हार्ट से, किडनी से या ब्रेन से, किससे संबंधित है जॉन्डिस? फटाफट से बता दीजिए। यहां पे कह रहे सर होना चाहिए लीवर, लीवर, तो जो लोग यहां पे कह रहे हैं लीवर मतलब यकृत, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। कई बार आप लोगों से सवाल पूछा जाता है टाइफाइड किससे होती है, ठीक है, टाइफाइड होती है बैक्टीरिया से, ठीक है, गलती से प्रोटोजोआ मत बोल दीजिएगा। मलेरिया जो है, मलेरिया, मलेरिया या फिर काला अजर आपसे पूछ लिया जाता है कि काला अजर किससे होता है, तो ये प्रोटोजोआ से होता है। ये किससे होता है? प्रोटोजोआ से होता है, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, अच्छा, which of the following is a characteristic property of the halogen in group 17, कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा समूह 17 में हैलोजन की एक जो है अभिलाक्षणिक गुणधर्म है? क्या वो they are good conductor of electricity, they have low boiling point, they readily from positive ion, they are abundant in the earth crust. जल्दी से बताइए यहां पे हैलोजन जो होते हैं, अब हैलोजन होते कौन से हैं? तो हम लोगों ने ट्रिक पढ़ी थी ना दोस्तों, याद है? फिर कल बाहर आई aunty, right, fluorine, chlorine, bromine, iodine और एस्टेटिन, ऐसे याद किया था, राइट। जल्दी चलिए, बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर होना चाहिए बी, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। देखिए अबंडेंट तो नहीं हमारे पृथ्वी में भैया, ऐसे कहीं भी नहीं मिल जाते हैं, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा ये पॉजिटिव तो होते नहीं है, ये कैसे होते हैं नेगेटिव, क्योंकि इलेक्ट्रॉन लेते हैं, जो इलेक्ट्रॉन देता है वो पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो ये दोनों स्टेटमेंट तो ऐसे ही गलत हो गए। गुड कंडक्टर बिल्कुल गलत, ठीक है, यहाँ करेक्ट आंसर है they have low boiling point. अगला क्वेश्चन यहां कह रहे हैं the cell membrane is made up of, देखिए कोशिका झिल्ली जो होती है वो किससे बनी होती है? प्रोटीन, फॉस्फोलिपिड प्रोटीन, फॉस्फोप्रोटीन या फिर फैट, किससे बनी होती है? जहां पे कोशिका झिल्ली जिसको हम लोग कहते हैं सेल मेम्ब्रेन, जल्दी से बताइए।
कह रहे सर प्रोटीन से, कुछ लोग कह रहे सर ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए, तो जो लोग ऑप्शन नंबर बी कह रहे हैं फॉस्फोलिपिड प्रोटीन, वो करेक्ट होगा। प्रोटीन से बनती है लेकिन फॉस्फोलिपिड प्रोटीन, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। अच्छा, अगर पूछेंगे सेल वॉल किसमें मौजूद होता है, तो ये प्लांट सेल में, पादप कोशिका में होता है, प्लांट सेल, ठीक है, पादप कोशिका बोलेंगे इसको, क्या बोलेंगे, पादप कोशिका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगला सवाल आपके लिए ये रहा। यहां करें ऐसा unit for momentum of an object is, किसी वस्तु के संवेग का एसआई मात्रक क्या होगा? KG metre second, KG metre per second, KG metre per second square, KG metre per second की पावर फोर। जल्दी से बता दीजिए। थ्री ऑप्शन कह रहे हैं, कुछ लोग बी ऑप्शन। अब देखिए मोमेंटम होता क्या है, momentum is equal to mass into velocity. Momentum को रो से दिखा देते हैं, तो मास क्या हो गया, मास तो हो गया केजी, वेलोसिटी क्या होगा, मीटर होगा, और सेकंड नीचे होगा लेकिन ऊपर जाएगा तो वन आ जाएगा। तो क्या ऑप्शन नंबर टू आ रहा है क्या आप लोगों का भी? जी हाँ, तो मोमेंटम यहां पर क्या हो जाएगा, केजी मीटर पर सेकंड हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया। अगला सवाल, अच्छा altimeter is used to measure dash. देखिए यहां पे कह रहे हैं तुगंता, सॉरी तुगंता मापी जो है, जिसको हम अल्टीमीटर कहते हैं, उसका उपयोग डैश को मापने के लिए किया जाता है। टेम्परेचर, हाइट, डेप्थ और प्रेशर, क्या मापने के लिए किया जाता है, फटाफट से बताइए। अल्टीमीटर बिल्कुल, हाइट, डेप्थ नहीं, डेप्थ कैसे, डेप्थ तो फैथोमीटर दोस्तों, डेप्थ फैथोमीटर, भूल गए क्या दोस्तों आपने कैसे याद किया था? अगर कोई कहे कि हम आपसे बहुत प्यार करते हैं, बताइए कितनी गहराई से प्यार करते हैं, फैथोमीटर दे दीजिएगा, है ना, बिल्कुल। अच्छा टेम्परेचर आपको पायरोमीटर से मेजर कर सकते हो, पायरोमीटर से भी, ठीक है। बाकी दोस्तों बहुत सारे मीटर होते हैं टेम्परेचर मापने के लिए, ठीक है। पायरोमीटर का हाई जब रेडिएशन आपको मापनी हो तो उससे कर सकते हैं। प्रेशर देखिए, अब यहाँ पे प्रेशर आप किसका माप रहे हो, एटमॉस्फेरिक प्रेशर का नाप रहे हो या फिर देखिए एटमॉस्फेरिक अगर नाप रहे हो तब तो बैरोमीटर का इस्तेमाल कर लीजिए, ठीक है। अगर लिक्विड प्रेशर माप रहे हो तो मैनोमीटर का इस्तेमाल कर लीजिए, ठीक है। अगर हमारे शरीर के ब्लड प्रेशर, मतलब ब्लड प्रेशर को माप रहे हो तो स्फाइग्नोमैनोमीटर को इस्तेमाल कर लीजिए। किसको? स्फाइग्नोमैनोमीटर को इस्तेमाल कर लीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए, pneumonia, pneumonia is an infection of, pneumonia जो है डैश एक संक्रमण है, क्या नर्व है, ब्लड है, स्किन है, लंग्स है? निमोनिया किसको इफेक्ट करता है, जल्दी से बताइए। ब्लड, ब्लड कह रहे हैं, ओके, तो जो लोग ब्लड कह रहे हैं उनका यहां पर क्या हो जाएगा दोस्तों, यहां पे गलत होगा, लंग्स करेक्ट आंसर होगा। देखिए जो ब्लड कह रहे हैं, मैं आपको बता दूं, मानव शरीर में पांच से छह लीटर जो है ब्लड होना चाहिए। ब्लड के अध्ययन को कहते हैं हेमेटोलॉजी, क्या कहते हैं, हेमेटोलॉजी कहते हैं, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। चलिए, और ब्लड का दोस्तों कलर रेड इसलिए होता है क्योंकि आरबीसी में होता है हीमोग्लोबिन, क्या होता है, हीमोग्लोबिन, और हीमोग्लोबिन में होता है आयरन, जिसकी वजह से ये रेड होता है, ठीक है। यहां पे करेक्ट आंसर होगा लंग्स, ठीक है। आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां कह रहे which of the following is are not, not the water soluble vitamin, vitamin C, vitamin K, vitamin D. निम्नलिखित में से कौन सा जो है दोस्तों जल में घुलनशील विटामिन नहीं है, फोकस करिएगा, नहीं है, ठीक है। विटामिन सी, के, डी, ठीक है, one and two, two and three, one three and one two three.
चलिए फटाफट से यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी सी, तो जो लोग ऑप्शन नंबर सी कह रहे हैं उनका गलत होगा, यहाँ पे होगा टू एंड थ्री, ठीक है, two and three, option number B correct होगा। देखिए vitamin A B C D E K, ठीक है, हम लोगों ने इसके लिए ट्रिक पढ़ी थी, रटा, क्या रटा, आरटीए रटा, क्या रटा, सीटीपी रटा, हमने रटा सीटीपी, ठीक है। तो विटामिन ए को क्या कहा जाता है, रेटिनॉल, जल्दी से याद रख लीजिए रेटिनॉल। विटामिन बी को टी से थाइमिन, क्या कहेंगे, थाइमिन कहेंगे, राइट। विटामिन सी को ए से एस्कॉर्बिक कहेंगे, क्या कहेंगे, एस्कॉर्बिक। डी से जाएगा सी, सी से कैल्सीफेरॉल, क्या, कैल्सीफेरॉल, ठीक है, कैल्सीफेरॉल का भाई, ठीक है, तो टोकोफेरॉल, ठीक है, विटामिन ई को टोकोफेरॉल, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और के को पॉलीक्विनिन, क्या कहते हैं, पॉलीक्विनिन। अब विटामिन जो बी और सी है ये पानी में घुलनशील है, कहां पर घुलनशील है, पानी में, मतलब वाटर सॉल्यूबल है। हमसे पूछा कौन सा नहीं है, तो बी और सी को छोड़ दीजिए, बाकी सब दोस्तों वाटर में सॉल्यूबल नहीं है। तो मतलब vitamin K, vitamin E, vitamin D, vitamin E, ये पानी में सॉल्यूबल नहीं है, तो किसमें है ये, वसा में सॉल्यूबल, फैट में सॉल्यूबल है। तो आप लगा दीजिए के और डी दोनों नहीं है, तो two and three correct answer होगा, ठीक है। चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं। The first official attempt to calculate national, uh, national income of India in 1949 was made by National Income Committee that was headed by dash. देखिए उन्नीस सौ उनचास में भारत की जो है राष्ट्रीय आय की गणना जो है प्रथ, गणना करने का प्रथम आधिकारिक प्रयास राष्ट्रीय समिति द्वारा किया गया था, जिसकी अध्यक्षता डैश ने की थी। किसने? दादा भाई नारोजी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, पीसी महालनोबिस और वी के आर वी राव। किसने की थी? तो यहां पे कह सर दादा भाई नारोजी, दादा भाई नारोजी, तो करेक्ट आंसर यहां पे हो जाएंगे भाई पीसी महालनोबिस, दादा भाई नारोजी नहीं होंगे। इन्हीं को फादर ऑफ स्टैटिस्टिक्स कहा जाता है, फादर ऑफ स्टैटिस्टिक्स, ठीक है, मतलब सांख्यिकी के पितामह कहलाते हैं। और इन्हीं के मॉडल पे जो है दोस्तों भारत का दूसरा पंचवर्षीय योजना, सेकंड फाइव ईयर प्लान जो था वो इसी मॉडल पे बेस्ड था, ये ध्यान रखिएगा। जो कब आया था? उन्नीस सौ छप्पन में आया था, उन्नीस सौ इकसठ तक था, ठीक है। और इस पंचवर्षीय योजना का दोस्तों उद्देश्य क्या था? इंडस्ट्रियलाइजेशन। आगे बढ़े, अगले सवाल बढ़ते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है। यहां पे अगला सवाल आप लोगों के लिए, chlorophyll absorbs dash wavelength of the sunlight. कह रहे हैं क्लोरोफिल सूर्य के जो है प्रकाश के तरंगदैर्घ्य को अवशोषित करता है। Red and blue, green and blue, green and red और more than one of the above. Correct answer जल्दी से बताइए फटाफट से। यहां पे कह रहे सर ग्रीन होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर ए होना चाहिए। करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहां पर, वहां पर ऑप्शन नंबर वन। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि प्राइमरी कलर, प्राइमरी कलर जो होते हैं वो कौन से होते हैं? प्राइमरी कलर जो होते हैं वो कौन से होते हैं? ये क्या चल क्यों नहीं रहा भाई? प्राइमरी कलर तो क्या वो रेड, ब्लू, ग्रीन होता है या फिर कुछ और होता है? प्राइमरी कलर अगर आपसे पूछ लिया जाए। अच्छा, ये भी पूछा जाता है कि दोस्तों क्लोरोफिल जो होता है उस दोस्तों उसके अंदर ग्रीन पिगमेंट होता है जिसकी वजह से पत्तियां हरी दिखती है, लेकिन क्लोरोफिल के अंदर क्या होता है? ग्रीन पिगमेंट के अंदर होता है मैग्नीशियम। क्या होता है? मैग्नीशियम, जिसकी वजह से पत्तियां हरी दिखती हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं।
Which of the following is considered the least reason for the structural unemployment, ठीक है, कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा जो है संरचनात्मक बेरोजगारी के लिए सबसे अंतिम कारण माना जाता है। Population, technology, free trade agreement between countries motivate motivate to transfer jobs, या irrelevant knowledge of the area in which employment opportunities are less. जल्दी से बताइए। यहां कह रहे सर होना चाहिए पॉपुलेशन कह रहे हैं, तो करेक्ट आंसर यहां पे कुछ लोग डी ऑप्शन कह रहे हैं, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा पॉपुलेशन, जनसंख्या, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए, which among the following is not function of RBI. देखिए इसमें निम्नलिखित में से कौन सा जो है कार्य आरबीआई का नहीं है, ठीक है। Bank of bank of issues, या बैंकर्स बैंक, या control the foreign exchange rates, या बैंकर्स टू द गवर्नमेंट, कौन सा नहीं है फंक्शन इसका? कह रहे सर होना चाहिए डी ऑप्शन, ओके। कुछ लोग कह रहे sir A option, correct answer यहां पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा आपका C option, control the foreign exchange rate, ये यहां पर जो है आरबीआई का फंक्शन नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। आरबीआई का फंक्शन है बैंक इश्यूज को देखना, बैंकर्स बैंक है, बैंक लोन लेते हैं इसलिए इसको बैंकर्स बैंक कहते हैं, और बैंकर टू द गवर्नमेंट, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। चलिए अगला question, what is the tenure of the chief election commissioner of India. कह रहे हैं भारत के जो मुख्य निर्वाचित आ, आ, निर्वाचन आयोग हो, आयुक्त होते हैं उनका जो है कार्यकाल कितने समय का होता है या पदवी कितने समय की होती है? पांच साल during the pleasure of the president, छह साल या फिर पैंसठ साल जो भी पहले आ जाए, या पांच साल पैंसठ साल जो भी पहले आ जाए। जल्दी से बताइए। छह साल पैंसठ साल कह रहे हैं जो भी पहले आ जाए, तो यहां पे करेक्ट आंसर होगा छह साल और पैंसठ उम्र कोई भी पहले आ जाए उसमें वो रिटायर हो जाएंगे। इलेक्शन कमीशन जो है अनुच्छेद 324 के तहत वर्क करते हैं। इलेक्शन कमीशन का गठन जो है 1950 में हुआ था, ठीक है। अभी प्रेजेंट में इलेक्शन कमीशन ध्यान रखेंगे राजीव कुमार, ठीक है, राजीव कुमार, राजीव कुमार कौन से नंबर के हैं ये आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, राजीव कुमार कौन से नंबर के चीफ इलेक्शन कमिश्नर है ये आपको बताना है। अगला सवाल, the ratio of total deposit that the commercial bank has to keep with the RBI is, कुल जमा का अनुपात जो वाणिज्यिक बैंक को आरबीआई के पास रखना है वह डैश है। डिपॉजिट रेट कहते हैं, cash reserve ratio, legal reserve ratio और स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। देखिए ये किसके पास रख रहे हैं? आरबीआई के पास रख रहे हैं, ठीक है। The ratio of total deposit that the commercial bank has to keep with the RBI. देखिए यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन कैश रिजर्व रेशियो, ठीक है। कहता है ना भाई कि इससे पहले कि तुम दिवालिया हो जाओ कुछ पैसे मेरे पास रख दो, मैं कस्टमर को कम से कम संभाल लूं, तो वो क्या कहते हैं, ठीक है लाओ कुछ पैसे, ये कैश के फॉर्म में रहेगा, ठीक है, बॉन्ड ऑन के फॉर्म में नहीं रहेगा, पैसा ही चाहिए आपसे, ठीक है। तो पैसा कैश रिजर्व रेशियो। हाँ, फिर आरबीआई ये कहता है कुछ पैसा तुम अपने पास भी रखो, दिवाला हो जाओगे क्या करोगे कल को जाके, तो फिर अपने पास वो रखता है कुछ बॉन्ड के फॉर्म में, कुछ गोल्ड के फॉर्म में, कुछ कैश के फॉर्म में, उसको हम कहते हैं स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी। ये कमर्शियल बैंक अपने पास रखेगी, ये आरबीआई को देगी रखने के लिए, ठीक है। चले आगे, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए, identify the non renewable resources, कह रहे हैं गैर जो है नवीनीकरण संस्थान की पहचान कीजिए, ground water, biogas, solar energy और पेट्रोलियम। फटाफट से बताइए।
चलिए यहाँ करेक्ट कह रहे सर होना चाहिए पेट्रोलियम, पेट्रोलियम, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? पेट्रोलियम। अच्छा, पेट्रोलियम माइन पहले सबसे पहले कहाँ पे पाई गई थी, जल्दी से बताइए। दिगबोई में क्या, और दिगबोई कहाँ पर है? तो आप कहोगे दिगबोई जो है असम में है। कहाँ पे? असम में, ठीक है। पेट्रोलियम के लिए दोस्तों एक क्रांति शुरू की गई थी जिसको हम लोग कहते हैं ब्लैक रेवोल्यूशन कहते हैं क्या, ठीक है। अगले सवाल बढ़ते हैं। अच्छा, Panchayati Raj was the first introduce in the India in October 1959 in dash. कह रहे हैं कि अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में जो है पंचायती राज भारत में सर्वप्रथम आरंभ किया गया, कहां पर? राजस्थान, तमिलनाडु, केरला और कर्नाटका। वेरी गुड, जो लोग राजस्थान कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। करेक्ट आंसर यहां पे होगा राजस्थान। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को जो है शुरू किया गया था और राजस्थान के नागौर जिले में शुरू किया गया, ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अगला सवाल, अच्छा, right to education was given under dash constitutional amendment act. कह रहे हैं शिक्षा का अधिकार डैश संविधान संशोधन अधिनियम के तहत किया गया। तिरानवे, बानवे, छियासी और सतासी। किसकी बात कर रहे हैं? राइट टू एजुकेशन। तो जो लोग छियासीवां संवैधानिक संशोधन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये किस वर्ष में आया था? तो 2002 में आया था। पूरी तरीके से लागू कब हुआ था? तो 1 अप्रैल 2010 में हुआ था। ये भी आपको ध्यान रखना है विद इफेक्ट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। अच्छा, which of the following is the custodian of the constitution of India? कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन जो है भारत का संविधान का अभिरक्षक है? क्या president of India, prime minister of India, Lok Sabha या फिर सुप्रीम कोर्ट? कौन भाई हमारे जो है दोस्तों जो राइट्स हैं उनके अभिरक्षक, मतलब उनको दोस्तों देखरेख करता है, गारंटी देता है, तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। ओके ठीक है, तो करेक्ट आंसर भैया सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट होता है, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट गारंटी देता है। अगर आपके कोई दोस्तों फंडामेंटल राइट को जो है सो उल्लंघन करेगा तो आप प्रेसिडेंट के पास नहीं जाओगे, आप सुप्रीम कोर्ट के पास जाओ, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट आपको गारंटी देता है कि आपके मौलिक अधिकारों का जो है कोई भी उल्लंघन नहीं होगा, ठीक है। चले आगे, ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। What is the number of duties mentioned in the constitution? कह रहे हैं संविधान में वर्णित कर्तव्यों की संख्या कितनी है? 11, 10, 1, 13। कितनी कर्तव्य हैं जल्दी से बताइए। मौलिक कर्तव्य की बात करें 11, 11, 11। ओके, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा 11, ठीक है। चलिए, अच्छा ये कौन से मौलिक कर्तव्य जो है किस भाग में है? तो भाग याद रखिएगा भाग 4 ए में है। किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद इक्यावन ए में है। किसके तहत जोड़ा गया था? तो ये बयालीसवें संवैधानिक संशोधन 1976 के तहत जोड़ा गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। Who is the first law officer of India? Bharat का प्रथम जो है विधि अधिकारी कौन होता है? Advocate general of state, chief justice of India, attorney general of India और मिनिस्टर ऑफ लॉ कौन होते हैं? फटाफट से बताइए। वेरी गुड पोखिता, एजीआई कह रहे हैं। सीजीआई कहां से? सी देखिए यहां पे फर्स्ट लॉ ऑफिसर पूछा गया है, तो करेक्ट आंसर हो जाएंगे अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, ठीक है। और ये कौन से अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 76 में है। और अभी कौन है? तो आर वेंकट रमानी। कौन है प्रेजेंट में? आर वेंकट रमानी जो है एजीआई है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए, India is developing Chabahar port in which of the following की, ठीक है, कंट्री। कह रहे भारत निम्नलिखित में से जो है किस देश में जो है चबाहर बंदरगाह विकसित कर रहा है? इराक, ओमान, ईरान और पाकिस्तान। बहुत पहले स्थापित जो है दोस्तों इसको बनवाया गया था चबाहर पोर्ट को। कई लोग कह रहे हैं सर ओमान, कई लोग कह रहे हैं सर ईरान। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ईरान जो लोग कह रहे हैं यहाँ पे उनका करेक्ट होगा, ठीक है, ईरान। ईरान की कैपिटल क्या है? तेहरान है, ठीक है। और दोस्तों चबाहर पोर्ट हमें इसलिए बनाना पड़ा क्योंकि पाकिस्तान से हम होते हुए अफगानिस्तान में सामान नहीं पहुंचा सकते, तो हम ईरान के थ्रू जाते हैं। तो ईरान फिर उसके बाद क्या किया ना, चाइना ने भी अपना दोस्तों एक पोर्ट बनाया पाकिस्तान में, उसका आप नाम बताएंगे। ये तो चबाहर पोर्ट है, उन्होंने दोस्तों चाइना ने कौन सा पोर्ट बनाया था पाकिस्तान में, उसका नाम आप बताएंगे, ठीक है, पाकिस्तान बनाया। अगला question, which of the following article mentions about a uniform civil code through the territory of India, ठीक है, कह रहे निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में पूरे भारत के समान जो है नागरिक संहिता का उल्लेख है, ठीक है। तो आर्टिकल 44, 39, 40 और 50, क्या होगा करेक्ट आंसर? 44, 44 जो लोग कह रहे हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। The in India the state election commission commissioner is appointed by the dash. तो कह रहे हैं भारत में जो राज्य चुनाव आयुक्त की जो नियुक्ति डैश द्वारा की जाती है, चीफ जस्टिस, प्रेसिडेंट, गवर्नर और जो है यहाँ पे चीफ मिनिस्टर, किसके द्वारा की जाती है? कह रहे सर होना चाहिए यहाँ पे गवर्नर, गवर्नर, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन हो जाएंगे भैया? गवर्नर हो जाएंगे, ठीक है। उस राज्य के जो राज्यपाल होंगे उनके द्वारा जो है दोस्तों स्टेट इलेक्शन कमिश्नर का जो है चुनाव किया जाएगा। और ये स्टेट इलेक्शन कमिश्नर जो है दोस्तों किसको कंडक्ट कराते हैं? तो लोकल जो बॉडीज के इलेक्शन होते हैं उनको कंडक्ट कराते हैं, ठीक है। चलिए अच्छा, एस डब्ल्यू मानसून, जैसे मतलब एस डब्ल्यू मतलब south west, south west monsoon is an extension of which wind? कह रहे दक्षिण पश्चिम मानसून जो है किस पवन का जो है विस्तार है? क्या ये north east trade wind, south east trade wind, south west westerlies और north west westerlies? Correct answer बताइए। जो साउथ वेस्ट मानसून होता है वो साउथ वेस्ट वेस्टर्लीज जो लोग कह रहे हैं यहाँ पे, उनका यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों? गलत हो जाएगा। ये साउथ ईस्ट ट्रेड विंड की वजह से होता है, दक्षिण पूर्व व्यापार जो है यहाँ पे याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, when was the none of the above ballot option first implemented in India? कह रहे हैं नोटा, नोटा, नोटा मतलब नन ऑफ द अबव, ठीक है। उपरोक्त में कोई भी नहीं जो है मतपत्र विकल्प भारत में पहली बार कब लागू किया गया था? 2015, 4, 13 और 10, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो लोग कह रहे हैं होना चाहिए 2013, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन अब आपके लिए होमवर्क रहेगा, ठीक है, ये होमवर्क रहेगा, सभी लोग इसका कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर बताइएगा। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हम लोगों ने ट्राई किया था कि एक घंटे में रैपिड फायर में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे कंप्लीट कर सके, सो जाए कि आपको थोड़ा सा रिवाइज हो जाए, ठीक है। और अब दोस्तों ज्यादा आउट ऑफ बॉक्स जाकर मतलब एक्स्ट्रा चीज करने की कोशिश मत करिएगा, अदरवाइज क्या होता है समटाइम्स कि आप कोई बड़ी चीज उठा लिए या फिर वहां पर कोई चीज नहीं बनी तो कॉन्फिडेंस गिर जाता है, तो उस कॉन्फिडेंस को मत गिरने दीजिए जो आपने अभी तक बिल्ड किया है।
और इसकी पीडीएफ आपको कहां पर मिलेगी वो मैं आपको बता देता हूं। सिंपली आपको क्या करना है, आपको चले जाना है टेलीग्राम पे। तो उससे पहले मैं आपको बता दूं, ये सारी क्लासेस होती हैं आप लोगों के लिए, आप इन क्लासेस में जुड़ सकते हो मेरे साथ। सुबह छह बजे करंट अफेयर, सवा सात बजे C S I R G K G S, साढ़े आठ बजे जो है मास्टर क्लास, बारह बजे आज सिर्फ क्लास है आपके डिमांड पर, ठीक है। और दोपहर को दो बजे एसएससी जीडी की क्लास होती है, इस पे भी आप लोग जुड़ सकते हो, ठीक है। उसके अलावा आप लोग जो है दोस्तों csir की तैयारी कर रहे हैं तो आप csir का कोर्स मैं आपको बता दूं स्टार्ट हो चुका है। जिन लोगों को नहीं पता है तो मैं एएसओ और एसओ का क्लास चल रहा है, जिसमें लाइव बैच में आपको जो है लाइव क्लासेस मिल रही हैं, ठीक है, मॉक टेस्ट मिल रहे हैं प्रैक्टिस के लिए, रिवीजन के लिए आपको पीडीएफ मिल रहे हैं। आप इसको अवेल करते वक्त आप कूपन कोड यूज कर सकते हो गौरव एम, जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। टेलीग्राम पे जरूर जुड़ जाइएगा, जिससे आपको क्या मिले, सारे पीडीएफ जो है वहां पर मिल जाए, यूट्यूब सेशन के अपडेट्स मिलते हैं, पीडीएफ मिलते हैं, डिस्कशंस होते हैं, तो आप वहां पर मेरे साथ जुड़ के क्या कर सकते हैं, इंटरेक्शन कर सकते हैं। तो चलिए इस सेशन को यहीं पे करते हैं समाप्त। सेशन अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स से कमेंट करके जरूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को दबा लीजिए, जिससे सारे नोटिफिकेशन आपको अप टू डेट मिले और कोई भी क्लास आपकी छूटे ना। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, अपनों का ख्याल रखिएगा और पढ़ाई करते रहिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।